नमस्कार साथियो मैं डॉक्टर एमपी सिंग आप सभी का यूटूब चैनल में स्वागत करता हूँ साथियो आज समधान दिवस है उसकी सभी पूरे देश वासियों को हर्दिक सुब कामना है साथियो समधान के बारे में तो आप सभी जानते हैं लेकिन आज समधान के बारे में बहुत बारीखियों से मैं आपको अवगत कराऊँगा पूरी वीडियो को सुनना और जो सार तत्व है उसको आत्म साथ करना और अन्य लोगों तक पहुँचाना ताकि औरों का भी भलाप हो जाए साथियों दलित वर्ग में पैदा होने वाले भीमराव अंबेड कर ने बच्पन से ही अनेकों यातनाओं को जिला पढ़ाई लिखाई में अनेकों परेशानियों को सामना करना पड़ा लेकिन फिर भी भारत वर्ष के सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे इनसान घोसित हुए साथियों उन्हों ने ही इस सम्मिधान को लिखा और लागू किया साथियों यह हम सब के लिए गर्व की बात है साथियों में बताना चाहता हूं कि उस समय जो छोटी जातियों के लोग होते थे SC, BC, OBC, ST उनको पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं था मंदिर मस्जिद नहीं जा सकते थे, कुर्शी पर नहीं बैठते थे, बड़ी नोक्रियों में कोई हिस्सेदारी नहीं थी, चुनाव नहीं लड़ सकते थे जो चाकरी करनी थी, सिर्फ गुलामी ही करनी उनके बस की बस में रह गई थी साथियों उससे मुक्ति दिलाई, बाबा भीमराव अंबेड करने इस समधान को लिख करके पहले मनु इसम्रती के द्वारा ही यह देश चलता था, लेकिन जब से समधान आया, देश वासियों ने समधान की कानून के उपर ही इस देश को चलाना शुरू कर दिया साथियों जनम से लेकर के मृत्तू तक समधान के द्वारा ही सब कुछ होता है जब बच्चा गरभ में होता है, तब उसका कोई भी भृून परिक्षण नहीं करा सकता है नहीं कोई भृून हत्या कर सकता है यदि कोई ऐसा करता है, तो कानून उसके खिलाब का रवाई ही करता है लेकिन समधान से पहले ऐसा नहीं था बच्चे को गरभ में ही मार देते थे, या पैदा होने के बाद जो लड़किया होती थी, उनको मार देते थे लेकिन आज कन्या को मारना पाप है और उसकी कानून में सजा है उसके बाद में जैसे ही बच्चा पलता है, बड़ा होता है, पांस साल का हो जाता है बिद्याले उसको भेजा जाता है, पढ़ने लिखने का समानता का अधकार सभी को मिल चुका है पहले कोई पढ़ने नहीं दिया जाता था आज पढ़ाई लिखाई में चाहे लड़का है, चाहे लड़की है दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते हैं एक ही साथ रहते हैं और पहले जो दलितवर के भीम राव उम्बेट करते उनको सबसे पीछे बढ़ाय जाता था पानी भी पीने की उनकी पर्मिशन नहीं थी पानी भी वे ओक लगा करके दूसरे डालते थे तो पीते थे आज उपर था खतम हो चुगी है बच्चे स्कूल कॉलिज यूनिवरस्टी में एक साथ पढ़ते हैं नोकरियों में आरक्षण करने के बाद में जो चोटे लोग थे गरीब लोग थे जो पढ़ लिख नहीं सकते थे कम पढ़े लिखे लोग थे उनको आज बड़े बड़े पदों पर बैठे हुए हैं काबलियत के आधार पर I.S. I.P.S. लगे हुए है अठारे साल के होने के बाद में वो चुनाब भी लड़ सकते हैं साक्तियों MP, ML भी बने हुए हैं आज गवर्नर भी लगे हुए हैं राष्ट पती भी और बन चुके हैं मुख्य मंत्री भी बन चुके हैं साथियों सब समयधान की देव हैं बाबा सहाव अंबेट करके द्वारा निर्मिर समयधान की बज़े से लोग जज बन चुके हैं लोग मजिस्टेट बन चुके हैं लोग बैग्यानिक बन चुके हैं लेक्चरर प्रोफिसर डॉक्टर बन कर आज अपने जीवन यापन कर रहे यह सब बाबा साहब भी मराव अमबेटकर की देन है आज जिस सम्मधान दिवस को हम मना रहे हैं साथियो बड़े सरद्धाभाव से मना रहे हैं उसके बाद की बात भी हम कहते हैं कि बाबा साहब इतने पढ़ने लिखने के बाद भी इस सम्मधान में उन्होंने द्वेस प्रसासनिक अधिकारी हो, सब भी इसी में से कुटेशन उठाते हैं, और उसी को उसी पर काम करते हैं, और उसी के आधार पर अपना घर का परवार का जो भी काम होता है, उसको करते हैं, कहीं किसी को मार पीट होती है, कहीं किसी की हिंसा होती है, कहीं छीना जप्ती होती है, कह पर कई कबजे होते हैं उन सब के लिए बाबा साहब ने कानून बना दिया और हकों की लड़ाई के लिए आज उसी आधार पर गरीब और अमीर सब को न्याय मिल रहा है साथियों समधान दिबस पर आप सब के लिए मैं संदेश देता हूं कि समधान के बारे में हर बच्चे को बताना चाहिए घर में समधान रखना चाहिए और समधान को पढ़ना चाहिए जिसके पास समधान ना हो वह समधान को खरीद ले और यदि किसी को यदि ऐसी जरूरत है तो मुझे लिखें मेरे से समपर करें मैं उनको समधान उपलब्ध करा हूँगा इन सब बातों के साथ में उन्हें सभी देश वासियों को सम्मधान दिबस की हार दिख सुग काम नहीं